जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel पे। जो भी नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूले। तो दोस्तों, Bihar सरकार के द्वारा बहुत ही महत्वपूर्ण कदम उठाया गया है, जिसके अंतर्गत जो है बिहार सर्वे, भूमि सर्वे जो है लगभग हर एक पंचायत वाइज जो है शुरू कर दिया गया है। इससे का परिणाम यही होगा कि भू विवाद जो बढ़ता हुआ भू विवाद है उसे कम किया जा सकेगा। तो दोस्तों 20 तारीख तक हर एक पंचायत वाइज जो है आम सभा हो गया। यदि आप आम सभा में गए होंगे या नहीं गए होंगे तो बहुत सारी बातें समझ में आई होगी, बहुत सारी बातें समझ में नहीं आई होगी। तो ये वीडियो आप दोनों के लिए है। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दीजिए, दोस्तों में शेयर कर दीजिए ताकि उनके पास भी भूमि सर्वे से संबंधित जो है जानकारी मिल सके। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं एक थोड़ा सा छोटा सा परिचय आपको दे दूं। मैं अपना जो पुराने व्यूवर्स है वो तो मुझे भले भांति जानते ही हैं, जो नए व्यूवर्स होंगे उनको मैं बता दूं कि मैं भूमि और राजस्व विभाग में जो है एज ए कर्मचारी वर्क कर रहा हूं। तो थोड़ी बहुत जो जानकारी मेरे पास है भूमि सर्वे से संबंधित उसे मैं साझा करता हूं। यदि ये जानकारी आपके लिए इनफ नहीं होगी या इसके बावजूद भी आप कुछ जानना चाहोगे तो आप कमेंट कर सकते हो, मैं आपकी परेशानियों को हल करने का कोशिश करूँगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं बता दूं कि जो भी आपके दखल कब्जा में, यानी जो आपके दखल कब्जे में ज़मीन है वो तीन प्रकार या चार प्रकार की, चार प्रकार, तीन प्रकार की होती है। एक तो खतियानी ज़मीन होती है, ठीक है, खतियानी ज़मीन होती है जो आपके दादा परदादा के के नाम से खतियान चलती होगी। एक वो ज़मीन होगी जो कि आपके पूर्वज या आपके पिताजी या आप उसे खरीदे होंगे, यानी दस्तावेजी ज़मीन, ठीक है, दस्तावेजी ज़मीन। और एक ज़मीन वैसी होगी जो आपको बंदोबस्ती होगी, ठीक है, बंदोबस्ती में सरकारी भी ज़मीन बंदोबस्ती होती है और जो पीपी जो वास्तविक पर्चा मिलता है वो रैयती ज़मीन का मिलता है। तो इस पर तो हम डिटेल्स वीडियो बना देंगे, यदि आपको समझ में नहीं आएगा तो। तो हम लोग शॉर्ट टर्म में समझते हैं कि इस प्रकार से किसी भी रैयत को भूमि प्राप्त होती है, ठीक है। तो आपका, आपके दखल कब्जे में जो ज़मीन है सबसे पहले आप वो पता कर लीजिए कि वो किस टाइप से आपको प्राप्त है, आपके पूर्वजों को प्राप्त है या आपके पिताजी को प्राप्त है या दस्तावेजी है या खतियानी है या उसे बंदोबस्ती किया गया है। तो यदि मृत जमाबंदी है, देखिए important सब मैं कागज़ का नाम बता रहा हूँ, उसके बाद ये फॉर्मेट भी हम लोग बताएंगे, दिखाएंगे आपको, और इसका गूगल लिंक भी दे देंगे जिससे कि आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए मृत जमाबंदी रैयत, यानी जिसके नाम पे रैयत कटता है, यानी जो रेंट देते हैं उस ज़मीन का, उसे हम लोग जमाबंदी रैयत कहते हैं। तो मृत जमाबंदी रैयत अगर होंगे तो उनकी मृत्यु की तिथि और वर्ष लगेगा। यदि आपके पास मृत्यु प्रमाण पत्र है तो बहुत बढ़िया है। उसके बाद जमाबंदी संख्या की विवरणी, यानी कि विवरणी में क्या है, माल का मालगुजारी रसीद, वही जो मालगुजारी रसीद वही होता है जिसको कि रेंट वाला जो रसीद होता है, जो रेंट पे करते हैं हम लोग सरकार को, वही रसीद के बारे में यहाँ पे जानकारी है। अब देखिए मैं खतियानी बोला था, ठीक है, यदि खतियान का नकल नकल यदि आपका कोई खतियानी ज़मीन है, ठीक है, खतियानी ज़मीन का मतलब हो गया आज से जो है मतलब दो तरह का सर्वे हुआ है अभी, बहुत जगह रिविजनल सर्वे हुआ है, बहुत जगह कैडेस्ट्रल सर्वे हुआ है। अधिक अधिकांश जो है उत्तरी Bihar में कैडेस्ट्रल सर्वे है, यानी 1917 का सर्वे है, और दक्षिणी Bihar में जो है 1960 का सर्वे है। तो आप जिस ज़िले से हैं उससे संबंधित देख लीजिएगा कि यदि आपका रिविजनल सर्वे है या कैडेस्ट्रल सर्वे है। कैडेस्ट्रल सर्वे हो गया पुराना 1917 वाला, 1960 वाला जो है उसे हम लोग रिविजनल सर्वे कहते हैं, ठीक है। तो खतियान की नकल, जो ज़मीन खतियानी होगी उसमें तो आपको खतियान का नकल देना ही देना है, ठीक है। उसके बाद दवा, यदि आप फलना ये ज़मीन का दावा कर रहे हैं, ये मान लीजिए ज़मीन है कोई इस शेप में होगा या गोल भी हो सकता है, यदि इसको इस पे आप दावा कर रहे हैं तो उसका दस्तावेज़ देना पड़ेगा, ठीक है, दस्तावेज का विवरणी देना पड़ेगा, ठीक है। अगर सक्षम न्यायालय द्वारा आदेश हो तो आदेश की सच्ची प्रतिलिपि, मान लेते हैं कि बंदा ए और बी, ठीक है, एक ही ज़मीन को खरीद लिया, ठीक है, इसे किसी सी ने बेचा, इसे किसी डी ने बेचा, तो होता क्या है कि इस ज़मीन पे मालिकाना हक के लिए ए और बी जो है ये दोनों चले गए कोर्ट में। ये मान लीजिए कोर्ट है, ठीक है, इसे हम लोग कोर्ट बना देते हैं। तो कोर्ट चले गए तो यहाँ से फैसला आया कि ये ज़मीन ए को होनी चाहिए, ठीक है। अब देखिए बी भी वही कागज़ लेके पहुँच जाएगा वहाँ पे, ठीक है। तो आपके मन में कन्फ्यूजन हो जाएगा कि भैया कि ये जो सर्वे टीम है कि ए का करे या बी का करे। तो जब आपके पास कोर्ट का ऑर्डर दिया है तो आप कोर्ट का ऑर्डर लेके जाइए, वो उसके आधार पर सर्वे टीम का द्वारा जो है आपका सर्वे किया जाएगा। यदि उस पर कोर्ट केस कभी हुआ है तो आपको कोर्ट केस का कागज़ उसको देना ही होगा। उसके बाद देखिए आवेदनकर्ता या हित अर्जन करने वाले मृतक का वारिस होने के संबंध में प्रमाण पत्र। देखिए अब क्या होता है कि बहुत को खतियानी ज़मीन है, उनके परदादा के नाम पे है या दादा के नाम पे जो है खतियान चलता है। अब ये बंदा ए है, ठीक है, तो ये कोई इनका लगेगा तब तो आप दावा कर रहा है ना, तो इसके लिए आपको वंशावली बना के देना पड़ेगा, ठीक है, वंशावली, ठीक, वंशावली या कहीं कहीं वंश वृक्ष भी इसको कहा जाता है। वंशावली जो है अभी सरपंच तथा पंचायत सचिव, ठीक है, के संयुक्त जांच के आधार पे भी निर्गत किया जाता है। तो यदि आपके पास अभी सर्वे टीम नहीं आई है या काम अभी वो लोग नहीं कर रहे हैं तो आप लोग वंशावली जो है कागज़ के अनुसार बनवा लीजिए, ठीक है।
जिससे कि आपको यहाँ पे सहूलियत मिलेगा। और यहाँ पे देखिएगा दोस्तों सात नंबर और आठ नंबर में क्या दिया गया है, यहाँ यही दिया गया है कि आवेदनकर्ता जो आवेदन कर रहे हैं उनका आधार कार्ड और आवेदनकर्ता का वोटर आई कार्ड, यानी आपका आईडी प्रूफ लगेगा। अब तो ये बात हो गई कौन कौन सा अनुलग्नक यानी कि important डॉक्यूमेंट है। अब इसमें बहुत सारा ऐसा होगा कि बहुत सारा का दस्तावेज जल गया होगा, बहुत का दस्तावेज कोर्ट में ही पड़ा होगा, कोई बड़ा भाई कि, किसी सबका बहुत को क्या होता है कि बड़ा भाई या छोटा भाई जो भी एक्टिव हो ज़मीन के मामले में, वो सारे कागज़ क्या करते हैं, चाहे वो पिता के नाम पे हो, दादा के नाम पे हो या स्वयं उनके ही नाम पे क्यों ना हो, तो वो सारे कागज़ अपने पास रख लेते हैं। तो उस स्थिति में जो है उसका अगर ऐसा कंडीशन आता है तो आप मुझे बताइएगा। उसके बाद नेक्स्ट वीडियो इसी टॉपिक पे बनेगा। अब बहुत बहुत जगह ये होता है कि जो जो कागज़ होते हैं वो विनिष्ट हो जाते हैं, ठीक है, ये सब भी कंडीशन रखा जाएगा। अभी जो है important फॉर्मेट जो है हम वो देख ले क्या, तो फॉर्मेट की ओर मैं आपको लेके चलूँ। देखिए ये सब important फॉर्मेट है, आपके सर्वे टीम के पास ये सब फॉर्मेट होगा तो आप लोग वहाँ से जाकर फोटोस्टेट कर लीजिएगा। यहाँ वंशावली अधिनियम पाँच एक के अनुसार यहाँ पे सेवा में शिविर पटवारी अंचल लिख दीजिएगा, जिला का नाम लिख दीजिएगा, विषय वंशावली समर्पित करने के संबंध में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो है नाम आप लिख दीजिएगा, जो जो सब जो जो, जो फरीक होंगे आपके उनके आप नाम लिख दीजिएगा, ठीक है। यहाँ जाति लिख दीजिएगा, जिला लिख दीजिएगा, एक सेकेंड, ठीक है, जाति जिला जो पिता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे क्या है, जिस भूमि का विवरण आवेदन के साथ संलग्न प्रपत्र टू में अंकित है, ठीक है, इनके नाम पे है, उनका पिता का नाम क्या है, ग्राम क्या है, जो राजस्व ग्राम जो इसको कि मौजा कहा जाता है, ठीक है, अंचल क्या है, जमाबंदी क्रमांक संख्या यहाँ देना है जो कि रसीद में लिखा हुआ रहता है। उसके बाद खतियान अंकित में खाता खेसरा रकबा, यानी खतियान में क्या अंकित है, खतियान में जो है पूरा अमाउंट उस खाते खेसरे में जितनी पूरी ज़मीन होती है वो खतियान में उतना लिखा होता है, बहुत को उससे ज़मीन जो लिखवाते हैं। तो ये सब तो अगर इसमें कन्फ्यूजन कहीं आ रहा है तो उसमें मैं विस्तृत वीडियो बनाऊंगा। उसके बाद यहाँ पर एक स्वयं शपथ पत्र है, ठीक है, इसमें दिखा गया यदि हम लोग के निम्न वंशावली या वंश वृक्ष के उससे उत्तराधिकारी के आधार पर हित अर्जित किया है, ठीक है। उसके बाद वंशावली वंश वृक्ष खतियान पंजी टू के अनुसार है। उसके बाद मेरे हम लोगों का उल्लेख भूमि पर शांतिपूर्ण दखल कब्जा है तथा भूमि स्वत्वाद है। स्वत्वाद क्या होता है, यानी इसमें कोई केस नहीं चल रहा है एवं विवाद से मुक्त है। मेरे या हम लोग की वंशावली खतियान जमाबंदी पंजी के अनुसार निम्न रूपेण है। उसके बाद यहाँ पे देखिए, अतः अनुरोध है कि प्रपत्र में अंकित वंशावली के आधार पर प्रश्नगत भूमि में उत्तराधिकारी के आधार पर हम मेरे या हम लोगों के नाम सर्वेक्षण प्रक्रिया से तैयार होने वाले होने वाले अभिलेख खाता खोलकर संबंधित खेसरा में प्रविष्ट करने की कृपा की जाए। इसमें सभी फरीक के साइन होने चाहिए, तभी जाके जो है आपका उसके बाद विश्वास भाजन यहाँ पे याचिका करता है।
तो आपने यहाँ पे एक फॉर्मेट देख लिया, उसका सेकंड पार्ट जो मैं आपको दिखा दूँ तो यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे इसका देख लीजिएगा, वंशावली के आधार पर प्रत्येक उत्तराधिकारी यानी ए है उसका चार या पांच बेटा हो गया, एक दो तीन चार, अगर बेटी को देने का इच्छा है तो बेटी भी अगर दावा कर रही है तो मान्य हो सकती है, बहुत जगह बेटी दावा नहीं करती है। तो यहाँ पर रैयत का जो मूल रैयत है, पिता का नाम, अस्थायी पता, ये जो खाता के साथ रकबा चौहद्दी हो गया और ये जमाबंदी संख्या हो गया। यानी एक जमाबंदी के अंतर्गत अगर मान लीजिए चार कट्ठा ज़मीन है, अगर चार चार इनके लड़के हैं, मैं सिंपल सब में समझाने की कोशिश करता हूँ, तो सबको यहाँ पे जो है एक रकबा जो है एक एक डिसमिल, एक एक डिसमिल वो लोग आपसी सहमति के आधार पे आपस में बांट लेंगे। उसके बाद नीचे देखिए दोस्तों, यहाँ पर देखिएगा कि यहाँ भी जो है लिखा गया है, मेरे या हम लोगों को उल्लेखित भूमि पर शांतिपूर्ण दखल कब्जा है, वही तथा भूमि स्वत्ववाद से मुक्त है, अतः प्रपत्र में अंकित वंशावली के आधार पर प्रश्नगत भूमि के उत्तराधिकारी बंटवारा के आधार पर, ठीक है, हम लोग के नाम पर सर्वेक्षण प्रक्रिया से तैयार होने वाले अधिकार अभिलेख में खाता खोलकर संबंधित खसरा की प्रविष्टि करने की कृपा की जाए। यहाँ पे याचिकाकर्ता का जो है सभी जितने भी याचिकाकर्ता है सभी का साइन अप पता पूरा पता लगेगा। ये तो दो फॉर्मेट मैंने दिखा दिया, अब ये तीसरा फॉर्मेट की ओर मैं बढ़ता हूँ। दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, ये प्रपत्र दो है, ठीक है। देखिए नियम छः का उपनियम एक के अनुसार राजस्व ग्राम यानी मौजा का नाम, थाना संख्या, हल्का नंबर, हल्का हर एक हल्का का एक नंबर होता है, स्पेसिफिक नंबर। यदि आपके पास जानकारी नहीं है तो आप संबंधित कर्मचारी से जाके पूछ सकते हैं, पुलिस थाना कहाँ है, अंचल कहाँ है, जिला कहाँ है। यहाँ पर देखिएगा दोस्तों, रैयत का नाम, सह हिस्सेदार का नाम, अंश अगर कोई है तो, और पिता का नाम, अस्थायी पता देख लीजिए, खाता, खिस्सा, रकबा यहाँ पे लगेगा। ये एकड़ और डिसमिल में लगेगा, ना कि जो है एकड़ या डिसमिल लिखिए। एकड़, एकड़ में क्या होता है दोस्तों, सौ डिसमिल का एक एकड़ होता है, ठीक है। और चौहद्दी क्या है, किस्म ज़मीन क्या है। बहुत सारा ज़मीन होता है कि, कि आप आपके जोत आबाद में हो तो वो सरकारी ज़मीन होता है जो आपके पूर्वज को बंदोबस्ती की जाती है, ठीक है। तो वैसा भी आप यहाँ पर ज़मीन का किस्म लिख देंगे, रैयती है या सरकारी है या गैर मजरूबा है या गैर मजरूबा मालिक है। उसके बाद शेष को छोड़ के लगान, जो शेष जो है लगान वर्ष कितने का है वो, जमाबंदी संख्या क्या है उसका, यदि भूमि पर दखल दावा का आधार क्या है, उत्तराधिकारी, दान, क्रय, बंदोबस्ती या अधक अलेख, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर क्रय किए होंगे तो क्रय लिखिएगा, उत्तराधिकारी से संबंधित है यानी मतलब आपके पिता के नाम पे या दादा के नाम पे खतियान चलती हो, आपको उत्तराधिकारी के रूप में मिला है वो लिखिएगा, यानी जो जिससे आपको वो भूमि प्राप्त है उसको यहाँ पे आपको लिखना होगा। उसका अभिव्यक्ति में कुछ है तो आप लिख सकते हैं कि कोर्ट केस चल रहा है मगर मेरा दावा मजबूत है, इस तरह की बातें आप यहाँ पर लिख सकते हैं। वहाँ भी ये सेम यही चीज़ है, स्वघोषणा पत्र है, ठीक है। यहाँ स्थान हो गया, यहाँ तिथि हो गया, यहाँ पर साइन हो गया। ये जो फॉर्मेट बहुत ही important था जैसा कि मैंने आपको दिखाया। यदि इसमें भी आपको कोई दिक्कत आती है, किसी तरह की परेशानी होती है तो आप मुझे, आप जो है मुझे कमेंट कर सकते हैं। मैं पूरा प्रयास करूंगा कि आपको कहीं कन्फ्यूजन ना हो, ठीक है। तो भूमि संबंधित कोई भी अगर जान, कोई भी अगर दिक्कत आ रही है तो आप ज़रूर कमेंट कीजिएगा। मिलते हैं न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।